हेलो दोस्तों, Assalamu Alaikum. अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे channel Kazma cook with Josh को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। आज हम बनाते हैं potato egg chops KFC style में, जो कि बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई चढ़ाते हैं और उसमें वन टेबल स्पून ऑयल डालते हैं और उसमें टू हमने चॉप्ड करके हरी मिर्च को डाला है। देखें, अब इसमें हम एक प्याज चॉप्ड करके इसमें डालते हैं। एक प्याज काफ़ी है। तो देखें, इसे थोड़ा हम गोल्डन फ्राई होने देते हैं। देखिए गोल्डन हो चुका है। देखिए प्याज को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। इस स्टेज पे हमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो हाफ़ टी स्पून हल्दी डालते हैं, half teaspoon red chilli powder और half teaspoon garam masala powder, half teaspoon इसमें धनिया पाउडर हम डालते हैं और हाफ़ टी स्पून इसमें हम काली मिर्च पाउडर डालते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करते हैं। देखिए अब इसमें हाफ़ टी स्पून हम नमक ऐड करते हैं और इसे भी अच्छे से मिला लेते हैं। देखें इस तरीके से हमारा मसाला लगभग फ्राई हो चुका। अब हमारा तीन आलू था, उसे हमने अच्छे से बॉईल करके इसे अच्छे से मैश कर लिया है। अब उसमें हम डालकर थोड़ा अच्छे से इसे उलट पुलट कर लेते हैं। गैस का फ्लेम अभी हमें मीडियम ही रखना है। तो देखिए आलू हमारा मिल चुका है। अब देखिए चार अंडे को भी हमने उबाल के रखा था और कटर से, अंडा कटर से हम इसे काट लेते हैं। देखिए आप चाहें तो इसे छुरी से भी काट सकते हैं, ये कटर ना यूज़ करके। तो देखिए स्लाइस इसे बहुत ही बढ़िया कटता है। देखिए कितनी आसानी से ये कट चुका है। अब चलते हैं हम छुरी से काट के आपको दिखाते हैं। देखिए छुरी से कैसे काटें। तो देखिए छुरी से हमें इसी तरीके से काट लेना है। इससे जो हमारा पोटैटो जो चॉप बनता है अंडे का, वो बहुत ही लाइट वेट तैयार होता है। तो देखिए इसमें हमने थोड़ा काली मिर्च और नमक को भी छिड़क लिया है ताकि इससे हमारी पेट में एसिडिटी नहीं बने। अब देखिए कॉर्नफ्लेक्स लिया है, इसे भी अच्छे से हमने क्रश कर लेना है, थोड़ा छोटा कर लेना है इसे। तो देखिए इसी से हमारा KFC style potato egg chops बनकर तैयार होगा। तो टू टेबल स्पून एक बॉल में हम मैदा ले लेते हैं और टू टेबल स्पून इसमें हम कॉर्नफ्लावर ले लेते हैं, यानी कि मकई का आटा। वन पिंच हम ब्लैक पेपर लेते हैं, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला लेते हैं, हाफ़ टी स्पून सॉल्ट लेते हैं, नमक, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें ज़्यादा इसमें मसाला कुछ ऐड नहीं करना है। अब इसमें थोड़ा हम पानी डाल डाल कर इसका अच्छा सा बैटर बना लेते हैं, यानी कि ना ज़्यादा पतला हो और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। देखें हमें थोड़ा थोड़ा इसमें पानी ऐड करके ही चलाना है। देखें बस इतना ही पतला होना चाहिए। तो हमारा बैटर भी बनकर तैयार है। अब देखें जो हमारा जो आलू था, जो हमने बॉयल्ड आलू को, उबले हुए आलू को मसाला डालकर फ्राई किया है, उससे ले लेते हैं। और जो कटिंग किया हुआ जो अंडा है उसे ले लेते हैं और इसे देखिए इस तरीके से हमें पैक कर देना है। बहुत ही लाइट वेट बनकर तैयार होता है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी। एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। तो देखें ये हमारा पैक हो चुका है। अब इसे घोल में हम डालते हैं, जो हमने कॉर्नफ्लावर और मैदे का जो घोल बनाया था उसे डालते हैं। अब देखिए इसमें कॉर्नफ्लेक्स में इसे हम डालकर थोड़ा इसे क्रंची और क्रिस्पी बना लेते हैं। देखें इस तरीके से। देखिए हमें दबा दबा कर इसमें अच्छे से लगा लेना है ताकि ये अच्छे से उसमें चिपक जाए। देखिए इसी तरीके से हमें सारे अंडे को बना लेना है। तो देखिए सारा अंडा लग चुका है।
तो देखिए इसमें एक एक करके हम इसमें डालते हैं।
आलू में अच्छे से हमने डाल दिया। अब इसे 500 ग्राम तेल में इसे हमें डीप फ्राई करना है। तो 500 ग्राम तेल में इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है। देखिए आप चाहें तो हल्का लाइट ही गोल्डन हो उसे निकाल लें, उस टाइम भी अच्छा लगेगा। हमने थोड़ा डीप करके इसे निकाला है। देखें हल्का सा पलट कर आप इसे निकाल सकते हैं, उससे भी बढ़िया लगेगा। अब देखिए इसे हमने निकाल लेना है। ये लाल हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है और बहुत ही क्रंची और बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है। तो देखें इसे सारे को हमें इसी तरीके से फ्राई कर लेना है। अब एक एक करके हम अच्छे से निकाल लेते हैं। देखें इसकी कितनी करारी सी आवाज़ आ रही है। तो चलें अब इसे डिश आउट करते हैं हम। तो देखें ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब देखते हैं इसे टेस्ट करके ये बनी कैसी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बनकर तैयार हुई है। तो देखें इसे मैं काट के भी दिखा देते हैं कितना बढ़िया सा बना है, इसकी खूबसूरती कितनी है रेसिपी की। और ये बहुत ही हल्का बनकर तैयार हुआ है। इसे खाने में कोई भी ऐसा नहीं है कि खा रहे हैं तो भारीपन लग रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत ही यम्मी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो potato egg chops KFC style pakora बनाएं, अपने घरों में ट्राई करें। इंशाअल्लाह आपको रेसिपी पसंद आएगी। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो थम्स अप दें, कमेंट में ज़रूर बताएं कि आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को दूसरे तक शेयर करें। मैं अपनी रेसिपी हफ्ते में दो दिन डालती हूँ, संडे और थर्सडे, जुमेरात और इतवार के दिन। तो मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी आपसे एक अच्छी सी एक नई सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय जवान जय किसान, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.